जूनियर एडेड हाई स्कूल में सहायक अध्यापक और प्रधानाध्यापक के रिक्त पदों पर जो सीधी भर्ती हो रही है, उसके लिए सिलेबस के संदर्भ में इस वीडियो में हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे। स्क्रीन पर आप सिलेबस देख पा रहे होंगे। इसमें सहायक अध्यापक के लिए दो पार्ट में पेपर होंगे। पेपर एक ही होगा, उसमें दो पार्ट होंगे। पहला पार्ट सामान्य ज्ञान, समसामयिकी घटनाएं और तार्किक ज्ञान से संबंधित है। इसमें आप देख सकते हैं पूरा सिलेबस। इसमें इन्होंने रीजनिंग के पार्ट को भी इंक्लूड किया है, जनरल नॉलेज के पार्ट को इंक्लूड किया है और करंट अफेयर्स होते हैं उनको भी इन्होंने इंक्लूड किया हुआ है। आप पूरा देख सकते हैं। इसके अलावा जो खंड ख होगा यानी दूसरा पार्ट होगा, प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक दोनों के लिए ये अटेम्प्ट करना अनिवार्य है और आपके ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट के अनुसार ही आपको, अगर आप भाषा के शिक्षक बनना चाहते हैं तो हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत तीनों में से कोई एक विकल्प चुनना होगा और उससे 100 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं अगर आप एसएसटी के टीचर बनना चाहते हैं तो सामाजिक अध्ययन से 100 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे और अगर आप गणित और विज्ञान के शिक्षक बनना चाहते हैं तो गणित और विज्ञान मिला करके 50-50 अंक के प्रश्न यानी कि कुल 100 अंक के प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। हिंदी की बात की जाए तो हिंदी का सिलेबस आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इंग्लिश और संस्कृत का, ठीक है। उसके बाद से अगर एसएसटी की बात की जाए तो एसएसटी का सिलेबस काफ़ी ब्रॉड इन्होंने बना रखा है और देख सकते हैं आप पूरा एसएसटी का ही सिलेबस चल रहा है। और अगर बात करें गणित के सिलेबस की तो गणित का भी सिलेबस आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके अलावा आप विज्ञान का भी सिलेबस देख पा रहे होंगे। तो जो शासनादेश जारी किया गया था उससे क्लियर यही हो रहा था कि गणित और विज्ञान एक ही पार्ट होंगे, यानी कि 50 अंक गणित से और 50 अंक विज्ञान से पूछे जाएंगे। सा-, साथ ही अगर आप प्रधानाध्यापक के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एक अतिरिक्त पेपर 50 अंक का पूछा जाएगा, शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन। प्रधानाध्यापक पद के लिए आपको 5 वर्ष का सहायक अध्यापक के तौर पर अनुभव होना अनिवार्य है। अगर आप इस पूरे सिलेबस को पीडीएफ के रूप में प्राप्त करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इस पीडीएफ को डायरेक्टली डाउनलोड कर पाएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।